पाकिस्तान के नापाक मनसूबों को एक बार फिर नाकामियाब कर दिया B.S.F. ने हथियार ले जा रहे पाकिस्तान के एक ड्रोन को शनिवार को मार के राया B.S.F. के आईजी ने बताया कि इस ड्रोन के जरीए बड़ी घटना को अंजाम देने की कोशिश की जा रही थी इस ड्रोन से हथियारों का बड़ा जखीरा बरामत हुआ है इस ड्रोन में M4 यूएस मेड हथियार सेमी आटोमाटिक कारबाइन सिक्सी राउंड टू मैगजीन साथ ग्रेनेड मिले इस हेक्सा कॉप्टर का वज़र 17 से 18 किलो है और 5 से 5.5 किलो का पे लोड ले जा रहा है BSF IG NS जामवाल ने कहा पांसर में BSF की पेट्रोलिंग टीम को एक हेक्सा कॉप्टर मूव करता दिखा इसे फायर कर गिराएगा किलो है और बहुत बड़ी इंसिडेंट को एक अवर्ट किया गया है यहां की पेट्रोलिंग पार्टी करीप पांच सवा पांच वज़े बाहर पेट्रोलिंग कर रहे थी उस दोरान में इनको पाकिस्तान की तरफ उनकी पोस्ट है ठाकुरपुरा जो कि नरोबाल सकरगर के अंदर पड़ती है वहां की डिरेक्शन से एक हेक्सा काप्टर आता हुआ दिखाई दिया है पहले अब आज सुनाई दी फिर जब इन्होंने उपर देखा तो हेक्सा काप्टर जो है वो मूब करता हुआ इंडिन टाहिटरी की तरफ एंटर हुआ जब यह धाई सो तीन सो अंदर आ गया तो प्रीब डेट सो से दो सो फुट की हाइट के उपर यह प्लाई कर रहा था तो नीचे से हमारी पार्टी ने फायर किया इसके उपर और इसको मार गिराया गिरने के बाद मैं जब इस हेक्सा काप्टर का सर्च किया गया तो उसमें से एक M4 US-made weapon semi-automatic कारवाइन रिकवर हुई साथ राउंड उसमें से मिले हैं दो मैगजीन्स मिली हैं साथ गरनेड्स मिले हैं और यह हेक्सा काप्टर का खुद का वजण कम से कम 75-80 kg है और यह पेलोड जो करी करी रहा था गरिब 5-5.5 kg का पेलोड करी करर रहा था यह हेक्सा काप्टर में जजड़ा तर जो पार्ट्स हैं वो चैनीज बेड हैं और इसके साथ में एक winch system लगा हुआ है जिससे यह जो पेलोड था वैपन और गर्नेड इसको download करने में एक mechanism होता है और जिससे की जो इस side में receive करने वाला आदमी है वो उसको disconnect करके collect कर लेता है और उसके बाद में जो है वो वापस पाकिस्तान territory में चले जाना दे है झाल झाल झाल